नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों बगवान शुन्डेव कहते हैं कि मेरा कहा पत्थर का लकीर है कोई भी नए बदल नहीं शकता शबी देव दोटाओं के बगवान शुन्डेव निया की देवता कहलाते हैं जब या किशिजाता की जुनकाल में कोई परिणाम देते हैं तो बहुत ही शोच समझ कर देते हैं जेंदोसों और आने वाली दस दिनों के अंदर आप शिपी की जुनकाल में आपके पांच बड़े शपने शच्छ होने वाले हैं कोई बदल भी नहीं शक्ता प्रेंद दोस्तों आप शुपी को बता दे कि नहीं प्राप्त करने के लिए यह में आपको छे पीशित बातों का ध्यान रखना होगा जो कि दोस्तों आज के इसी वीडियो में हम आपको बहुत विस्तार से समझाने वाले ह को बिल्कुल ही मिशना करें और सुरूसरी कर अंतर तक दिखेगा यह बातों को अगर आप शमझ गए तो दोस्तों यकीन मानिए बगवान शुपी कि रपातों आपके उनकाल पर रहेंगी साथे साथ दोस्तों आपको अपने उनकाल में ऐसी कुछिया मिलेंगी कि शब दोस्तों यकीन मानिए आपके जिवनकाल के शबी महत्पुर्ण श्रमें में श्यक्ष्र में शाविद होगी यह में आपका भाग उदाई का शाविद होगा कि दोस्तों भगवान शुनिदेव के श्रबाश्य आपके कुंडली के बहुत शारी से दरवाजी खुल चुके है जोगरों की सुभीयों का निर्मान है उन्से दोस्तों बहुत शारी से दरवाजी खुल चुके हैं जिनमें आपको लाब में मिलेंगे मानशमान मिलेंगे बहुत शारी चेत्रों में आपको परगती भी मिलने वाली हैं तो दोस्तों अंत दख देखना वह आपका दायत होग यह दोसों हम बस दावा करते हैं कि अगर आप वीडियो को अंतर देखेंगे तो आपके श्रमे की बरबादी बिल्कुल भी नहीं होगी जै दोसों तो बिना देर के वीडियो को शुरुआत करते हैं शरुपर्थन दोस्तों जो भगवान शुनदेप के सच्चे भक्त वीडिय दोस्तों भगवान श्रीकिशन कहते हैं कि तेरा मेरा करते एक दिन चले जाना है जो भी कमाया है यहीं रह जाना है कर ले कुछ अच्छे कर्म शाद तेरे यहीं जाना है रोने शे तो आशु भी पराय हो जाते हैं लेकिन मुश्कुराने शे पराय भी अपने हो जाते हैं में नहीं हम हो इंशानियत दिल में होती है हैशियत पे नहीं उपर वाले कर्म देठता है तो दोस्तों भगवान श्रीकृष्ण का याग्यान अगर आपके दिल को चुग गया हो शच्चा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक प्रेम शेकर दें और इनके लिए कौन से खुशकवरी मिलने वाली है शादि कौन से शावधनियाश में आपको रखने होंगे बहुत तरकेश बात करेंगे तो दोस्तों अंत तक देखेगा कि दोस्तों वीडियो के मद में कुछ इसे बाते बताएंगे जिने दोस्तों सुन लेंगे तो दोस्तों बगवान श शनीदेव को शब से शरुषेच मानते हैं कि दोस्तों बगवान शुनीदेब जो हैं बले ग्रूर देखते हैं लेकिं दोस्तों आप शीगों ना इन्शापी नहीं करते अगर वह अच्छे कर्म करते हैं तो उन्हें फल जरूदेते हैं थोड़ाशा देर लगता है लेकिन देर उनकी परिक्षा होती है जो कि आपको भी परिक्षा का शामना करना पड़ा है पिछले शमय लेकिन अब शमय आ चुका है जब भगवान शुन्डेव आपके अच्छे कर्मों का फल देने वाले हैं और आपके भागी में आपके कुंडुली में यह जो लाब के दरवाजी खुलने वाले हैं दोस्तों यकीन मानिए इन से आपके अच्छे कर्मों के शारे फल आप मिलने वाले हैं जी दोस्तों हम आप शिभी को बता दे आने वाले दस दिनों के अंदर भगवान शुन्डेव के शिरवाशी आपकी कुंडुली में बहुत अच्छे-च्छे योग बनने वाले हैं जिसे दोस्तों आप शिभी के जुनकाल में बहुत शारी बदला होंगे आपको बत्ता दे कि दोस्तों यह शुमें कलात्मक क्रिया कलापों में और रुची पुर्ण कारियों में शुकत दिन आपका वईतिद होगा फॉन कॉल दुवारा आपको महत्मुष्ट हम आप शुक को बताते कि आने वाले दस दिनों के अंदर बगवान शुनदेव के शुर्वास से समय बहुत यह नुकुल होगा बच्चों की किसी समय का श्रमधान मिलने से भी आप रहात की शांस लेंगे और अपने व्यक्तिकत गतितियों पर भी ध्यान देपाएंगे प् आपके शुनकाल से जुड़े हैं और यह नुकाल में बहुत शारी बातों का ध्यान रखें अपने बारे में ही शूचें और अपने लिए ही आप काम करें कभी-कभी दोस्तों थोड़ा शुवार्ती होना भी आपके लिए ज़र्य होता है अपने परतिवा और गताओं को न स्वान रिष्णदेव आप शी बस यही कहते हैं आने वाले दस दिनों में ग्रहितती आपके लिए आत्म विश्वास और आत्मबल को और परबल कर रही है क्योंकि आपकी कुंडली में जो शुभियों कर निर्मान है बहुत यह आपके शुत्र को मजबूत करने वाले हैं अ आने वाले दस दिनों के अंदर घर के बड़ी बुजरों का अश्रिवाद आप पर बना रहेगा शाधिशा दोस्तों यश्में बगवान शुनदेप का भी आश्रिवाद आपकी जुनकाल पर होंगे कुछ समय धार्मिक नमाजिक समबनित गत्रिदियों में भी वहतित करें इ इगर आपने पिजलेश में अच्छे कर्म किये हैं तो दोस्तों उनका प्रिणाम आपको मिलना तो उत्ता हो जाता है शाले साथ दोस्तों आप एश्रिवाद कारिक ने ताकि शुनदेप की नजरों में आप बश्रक दें जैसे कि अपने से नीचे वर्क की विक्तियों और दोस्तों इसी लोगों पर आप अपने योगदान दें सर्क्राइब की नजर आपके ऊपर होगी और दोस्तों भगवानम कहीं न और कहीं आपके दर्श कहीं की निकल जाएंगी हल हो जाएंगी किजी नई देकी मित्रिया फिर इस्तिदार के इशाद बने हुए खराप शमदों में भी दोवरा मदूरताएंगी बगवान शुनदेप के शिर्वास्ची यह शारी कारी शमदों होंगे आप पने आपको काफी हद तक तना मुप्त भी याश में महशुष करन नहीं तो इन बातों का ध्यान रखें अचानक शेही कोई रखी हुई पेमेंट आने से या पिर जो भी पेमेंट आपकी भंशी हो आने से कोई काम आपकर बन सकता है और आप इंशित प्राव मुप्त भी महशुष करेंगी दोस्तों आपको बिता दे कि आने वाले दस दिनो को बताते कि भगवान शुनिदेव के श्रुबाश्य आने वाली समय में आने वाली दस दिनों के अंदर गरह इस्तियां बहुत बहुत ही शकात्मक बनी हुई है बच्चों के केरियर शमंदी सुप सुचना मिलने से घर में उत्वाप का महल रहेगा अगर अस्तान परवरतन की योजना बना रहे हैं तो दोस्तों इनके लिए शमय उचित होगा हम आप शिप को बिताते कि दोस्तों बगवान शुच्ट देव आने वाली दस दिनों के अंदर आपको कुछ वेश से सावधनिया रखने को कहती है छे वेशिज बातनों का आपको ध्यान रखना होगा ज इसलिए दोस्तों किसी मित्र या फिर भाई के साथ शमन्त खराब होने की असंका लग रही है इसका आप ध्यान रखें ज्या दोस्तों इसका नकार्त्म का शुर आपकी कार्चंता पर पढ़े सकता है तो सबसे महत्पून चीज है कि आप इस बात पर सबसे जदा गौर करें दोस्तों संतान पंश को लेकर मन में कुछ चिंता रहीगा कुछ शमय उनकी समझयाओं के शमधान के लिए जरूर निकालें विवयर्त की घुमने फिरने अफिर मोई मस्ती में अपना शमय बरवाद ना करें दोस्तों इस बात का ध्यान रखें कि दोस्तों बगवान लाब के नईने मौके तो आपको खुलेंगे शाती आपको हर जगर से सपोर्ट भी मिलेगा जिनमें आप नहीं भी सोचेते हैं दोस्तों आशी भी आपको शयोग की प्राप्त होगी लब लाइप के लिए शुमें बहुत यचा रहेगा जिवन शाती का बरपूर शयोग माइंड को फ्रेश रोकने का फ्रेश करें और आपको हलका मश्रू करें दोस्तों कभी उतना ना सोचें जिनसे आपका मनोवल बिगड़ जाए जिए दोस्तों कि भगवान श्रंग्रेप कहते हैं कि मत सोच की तेरा शपना क्यों नहीं पूरा होता हिम्मेत वालों को इराद कभी अधूरा नहीं होता जिस इंसान के कर्म अच्छे होते हैं उसके जिएवन में कभी अंधेरा नहीं होता ज्या दोस्तों इस बात का ध्यान रखें अपने जुनकाल में बिल्कुल भी चिंता ना करें तो दोस्तों उमीद करते हैं कि आज कर यह वीडियो आपको बहुत कि अच्छा लगा है अच्छा लगा दोस्तों वीडियो को लाइक करें और इस दिल्जान कारें के लिए चैनल को भी सुब्स्क्राइब कर लें धन्यवाद आप शभी का दिन शुब रहे